इस वीडियो से पहले मैं आपके साथ एक वीडियो शेयर कर चुका हूं जिसमें मैंने लार्ज कैप म्यूचुअल फंड्स का डेटा शेयर किया था, जो कि फर्स्ट lockdown पर Investment किया और उसको लगभग चार साल तक कंटिन्यू किया गया, यानी कि 23 मार्च 2020 को Investment किया, lumpsum investment, ठीक है, एक लाख रुपए का, और उसको 22 मार्च 2024 तक कंटिन्यू किया है। तो वहां पर लार्ज कैप के केस में जो सबसे लोएस्ट परफॉर्मर फंड था उसने लगभग दो लाख सत्ताईस अट्ठाईस हजार रुपए बनाए थे, और जो सबसे टॉप वाला था उसने लगभग साढ़े तीन लाख रुपए बनाए थे। लेकिन इसी प्रकार से सेम टाइम फ्रेम में सेम अमाउंट ऑफ Investment उसी डेट को 23 मार्च 2020 को हमने किया है फर्स्ट lockdown के मतलब समय में, और इसको हमने कंटिन्यू किया है small cap investment mutual fund में। तो यहाँ पर जो सबसे लोएस्ट परफॉर्मेंस है वो आपका टॉप लार्ज कैप जो म्यूचुअल फंड था उससे उसके रिटर्न मैच कर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या है, 21 फंड की लिस्ट है, तो जो टॉप वाला होगा उसने कितने रिटर्न बनाए होंगे आप इमेजिन नहीं कर सकते, उसने इतने शानदार रिटर्न बना कर दिए हैं केवल चार साल के टाइम फ्रेम में। और यहाँ पर जो डेढ़ साल का स्टार्टिंग फेज था उसमें कोई मार्केट ने एज सच अच्छे रिटर्न बनाकर दिए नहीं है। तो प्रैक्टिकली यदि बात माने तो केवल ढाई साल में इतने रिटर्न बने हैं, ठीक है, लेकिन हमारा पैसा लॉक्ड रहा है चार साल के लिए, तो हम चार साल का टाइम फ्रेम इसको कंसीडर करेंगे। अब ये वीडियो जो इस प्रकार की मैं आपके साथ साझा करता हूँ, जो रेगुलर फॉलो करते हैं मुझे, उनको पता है कि मैं किस प्रकार की वीडियो शेयर करता हूँ। मैं कोई शॉर्टकट्स आपको नहीं बताता हूँ यहाँ पर कि हाँ आज आप Investment कीजिए शाम को या फिर दो तीन महीने में आपके पैसे डबल ट्रिपल हो जाएंगे, ऐसा कहीं नहीं होता है और ऐसा हमें चाहिए भी नहीं। और ऐसा यदि सोचकर आप कोशिश करोगे कि पैसा इतना रैपिडली आपको बनाना है तो आपके साथ कुछ ना कुछ फ्रॉड भी हो सकता है। इन सब चीज़ों से बच के रहिए, क्योंकि लोग आज की डेट में सब कुछ केवल अपनी पॉकेट में आ जाए, आपको कुछ भी बेवकूफ़ बनाकर वो बेचने के लिए तैयार है, क्योंकि लोग खरीदने के लिए तैयार हैं। ऐसे लोग कुछ यूट्यूब पर ऐसे वीडियोस भी बनाते हैं अवेयरनेस के लिए, उन लोगों को मैं बहुत अप्रिशिएट करता हूं कि लोगों को वो अवेयर करते हैं, ठीक है। तो आप लोगों का भी काम है कि उन लोगों को फॉलो कीजिए जो लोग आपको लगते हैं कि ऑथेंटिक है। अपने विवेक का इस्तेमाल कीजिए ना आप। क्या जो लोग सामने वाला वो प्रोडक्ट आपको बेच रहा है, यदि वो इतना ही अच्छा होता तो आपको बेचता क्यों? पहले वो खुद यूज कर लेता। यदि कोई कोई कोर्स बेच रहा है, वो इतना बड़ा मास्टरपीस खुद है, तो उसने अपने पैसे क्यों नहीं बनाए, क्यों कोर्स बेचने में लगाया? उसके पीछे की सच्चाई बहुत रिवील हो चुकी है। सेबी भी कई बार इस पर जो एक्शन ले चुका है, वो कोर्स बेचकर अपना पैसा बनाते हैं और अपनी ट्रेडिंग में उनको कई करोड़ों रुपए का लॉस हो रहा होता है। तो ऐसे लोगों को आप बढ़ावा देना बंद कीजिए और अपने विवेक का इस्तेमाल कीजिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखेंगे जिसने सबसे कम रिटर्न बना कर दिए हैं, उसके बाद में लास्ट में जो स्कीम बताऊंगा उसने सबसे ज्यादा रिटर्न बना कर दिए होंगे। और यहाँ पर वन लाख रुपीस हमने वन टाइम Investment किया है। ये Investment यदि ज्यादा होता तो आपका पैसा ऑब्वियसली जो उसी रेशियो से ज्यादा बन गया होता। तो यहाँ पर सबसे लिस्ट में जो नीचे है वो एक्सिस Small Cap है और सरप्राइजिंगली लार्ज कैप में भी एक्सिस ब्लू चिप ही था। तो यहाँ पर तीन लाख छियासठ हजार चार सौ अस्सी रुपए इसने बना दिए आपके एक लाख रुपए के। बहुत गजब के रिटर्न है, बहुत अच्छे रिटर्न है और ये लिस्ट में सबसे नीचे है। इसके बाद देखिए Aditya Birla Sun Life small cap, ये दूसरे नंबर पर नीचे से तीन लाख सड़सठ हजार इसने बनाए हैं।
इसके बाद आईटीआई स्मॉल कैप तीन लाख पिछहत्तर हज़ार इसने बनाए हैं, तीसरे नंबर पर नीचे से है, इक्कीस म्यूचुअल फंड की लिस्ट है। एसबीआई स्मॉल कैप नीचे से चौथे पायदान पर है, तीन लाख छियासी हज़ार इसने बनाए हैं। तो काफी अच्छे रिटर्न है, ऑलमोस्ट आपका पैसा जो है एक लाख का यानी कि चार लाख रुपए तक पहुंच चुका है चार साल के टाइम फ्रेम में। Invesco India small cap fund की यदि बात करें चार लाख सात हजार इसने बनाए हैं। यूनियन स्मॉल कैप चार लाख सात हजार, L I C mutual fund small cap चार लाख ग्यारह हजार पाँच सौ आठ रुपया बनाया है, इसने भी अच्छे रिटर्न बनाकर दिए हैं। इसके बाद बंधन स्मॉल कैप चार लाख पंद्रह हजार, डीएसपी स्मॉल कैप चार लाख उन्नीस हजार रुपये बनाए हैं। एक लाख के चार गुना आपके जो है हो चुके हैं केवल चार साल के टाइम फ्रेम में। यदि आपने दस लाख लगाए होते तो उसी रेशियो में चालीस लाख रुपए बन गए होते। इसके बाद देखिए सुंदरम स्मॉल कैप चार लाख अट्ठाईस हजार, कोटक स्मॉल कैप चार लाख इकतीस हजार नौ सौ पाँच रुपए, टाटा स्मॉल कैप चार लाख सैंतीस हजार बनाए हैं। अब ये कोई भी किसी प्रकार के म्यूचुअल फंड में किसी स्कीम में रिकमेंडेशन सजेशन नहीं है कि आपको फलानी स्कीम में निवेश करना है, केवल आपको टाइम टाइम पर ऐसा डेटा मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। यदि रेगुलर मुझे फॉलो करोगे, जो वीडियोस में डेटा मैं आपके साथ साझा करता हूं, तो आपकी अंडरस्टैंडिंग उस लेवल तक पहुंच जाएगी कि अपना डिसीजन आप खुद ले लो, मुझे ना बताना पड़े किसी फंड का नाम, किसी स्टॉक का नाम, और मैं बताऊंगा भी नहीं, क्योंकि I am not approved for that कि मैं आपको केवल डायरेक्ट रिकमेंड कर दूं। ठीक है, कल को आपका पैसा रिस्क में जाएगा, आपको यदि आपको इतना जानकारी नहीं है, शॉर्ट टर्म में नुकसान हो गया तो आप बोलोगे अरे हिमाचल भाई के कहने से पैसा लगाया था नुकसान हो गया। बहुत लोगों के ऐसे नेगेटिव कमेंट आते हैं, तो उन लोगों से बचकर रहिए। इस प्रकार से पहले सीखिए, समझिए, भले ही अब के बदले एक महीने बाद Investment स्टार्ट करो, दो महीने और सीख लो Investment तब स्टार्ट करो, लेकिन लॉन्ग टर्म जर्नी हमें चलानी है। जब बच्चे का स्कूल में एडमिशन होता है तो पहली क्लास में एलकेजी में, फिर यूकेजी में, फिर फर्स्ट में, ऐसा नहीं कि सीधा आपने फिफ्थ में करा दिया फिर ट्वेल्थ में करा दिया। ठीक है, तो ऐसे ही Investment के साथ कहानी होती है। आगे देखिए कोटक के बाद टाटा हो गया, आईसीआईसीआई प्रू स्मॉल कैप चार लाख बयालीस हजार नौ सौ कुछ रुपए बनाए हैं। और जी bank of India small cap चार लाख सत्तावन हजार रुपए इसने बनाए हैं, साढ़े चार लाख रुपए से ऊपर ही बना दिए। फ्रैंकलिन इंडिया स्मॉल कंपनी चार लाख सत्तावन हजार रुपए इसने बना दिए हैं। एडलवाइस स्मॉल कैप चार लाख अट्ठावन हजार, केनरा रोबेको स्मॉल कैप चार लाख तिरसठ हजार रुपए इसने बना दिए हैं आपके एक लाख रुपए के। अब आ गया आपका H D F C small cap चार लाख अठहत्तर हजार चार सौ उनचास रुपए, बहुत शानदार रिटर्न बनाए हैं। अब बचे केवल टॉप के थ्री फंड्स। यहाँ पर H S B C small cap top third पर है, तीसरे नंबर पर ऊपर से चार लाख सतासी हजार पांच सौ अट्ठारह रुपए, बहुत गजब के रिटर्न है। Number second mutual fund small cap category का निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप, जिसने की बनाए आपके एक लाख रुपए के पांच लाख पचास हजार पांच सौ पैंतीस रुपए, साढ़े पांच लाख रुपए, अच्छा अमाउंट है। यदि पांच लाख लगाए होते आपने तो आपके पैसे उसी हिसाब से मल्टीप्लाई हो गए होते, आपके बन गए होते पच्चीस लाख रुपए। पच्चीस लाख रुपए की वैल्यू बहुत होती है।
और पाँच लाख रुपए की वैल्यू भी उससे पूछिए जिसके पास जितना मतलब जिसके लिए पर्याप्त है, जिसके पास पैसे की कमी है, वो सबके लिए। किसी के लिए दस हजार रुपए की वैल्यू एक लाख रुपए के बराबर है, ठीक है, किसी के लिए दस लाख रुपए की वैल्यू एक लाख रुपए के बराबर है। लिस्ट का नंबर वन फंड आप समझ गए होंगे, क्वांट स्मॉल कैप फंड, इसने बनाया सात लाख अट्ठानवे हजार नौ सौ उनचास रुपए, यानी कि मोटा मोटा आठ लाख रुपए। अब इस फंड का कंपैरिजन आप लिस्ट में से किसी के भी साथ नहीं कर सकते हो, क्योंकि यदि बात करें ऊपर के टॉप टू के, तो क्वांट स्मॉल कैप ने बनाया सात लाख अट्ठानवे हजार, इसको आठ लाख कंसिडर यदि करते हैं, आठ लाख। दूसरे नंबर का जो स्कीम का फंड है निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप पांच लाख पचास हजार। तो यहां पर देखिए आठ और पांच पचास, ढाई लाख रुपए का गैप आपको देखने को मिल रहा है टॉप टू जो कैटेगरी की स्कीम्स है उनके बीच में। तो ये तो बाई लक बाई चांस ऐसा हो गया कि यहाँ क्वांट स्मॉल कैप ने इतने सरप्राइजिंगली जो रिटर्न बनाकर दिए हैं। और फॉर योर इंफॉर्मेशन DISCLAIMER, ऐसा मत सोचिएगा कि क्वांट म्यूचुअल फंड जो है इसकी सारी स्कीम्स हमेशा ऐसे ही रिटर्न बनाकर देंगी, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। कोई भी यदि पोजीशन फर्स्ट पा जाता है तो उसको हमेशा हर क्लास में बनाए रखना बड़ा मुश्किल है। कब तक बनाए रखेगा, लेकिन ऐसी उम्मीद हम कर सकते हैं कि हाँ अब आठ लाख बनाए हैं तो आगे शायद पांच लाख तो बना ही देगा, ठीक है, उससे भी कम साढ़े पाँच साढ़े चार बना देगा। बुरे से बुरे हाल में कितने हो सकते हैं उतने कम सोचकर चलिए, अपनी एक्सपेक्टेशंस को अभी करंट की सिचुएशन को देखकर ज़्यादा बढ़ाइएगा मत, उसके बाद आपको दुखी होना पड़ेगा यदि आपके मतलब एक्सपेक्टेशंस के अनुसार जो उसने कार्य नहीं किया, रिटर्न इतने नहीं बने हैं तो, ठीक है। तीसरे नंबर के एच एस बी सी चार लाख सतासी हजार, उसके बाद चार अठहत्तर है। तो यदि आप कोई मीडियम फंड भी ले लो तो उसने लगभग सवा चार लाख रुपए आपके बना दिए, चार लाख पच्चीस तीस हजार रुपए, एक लाख रुपए के पिछले चार साल के टाइम फ्रेम में, जो कि बहुत गजब के रिटर्न है, कोई कम रिटर्न नहीं है। और यदि तीन लाख रुपए लार्ज कैप वाले फंड जो है उन्होंने भी अच्छे बनाए थे, लेकिन लार्ज कैप में जो टॉप पर फंड था उसने लगभग साढ़े तीन लाख रुपए बनाए थे, यहाँ पर जो टॉप में है उसने बनाए आठ लाख रुपए। यदि पहले वाले को छोड़ दूं तब भी साढ़े पांच लाख रुपए जो है सेकंड नंबर वाली स्कीम ने बना कर दिए हैं। तो स्मॉल कैप कैटेगरी में रिस्क ज्यादा है, लेकिन आपको रिटर्न भी उसी के हिसाब से, यदि सब कुछ ठीक रहा और मार्केट यदि बहुत ज्यादा गिर गया तो उसके बाद रिकवर भी हुआ है, पास्ट में हुआ है, आगे भी होता रहेगा और ये कहानियां बनती रहेंगी और ऐसे ही हिस्ट्री क्रिएट होती रहेगी। बहुत लोग आपको डराते भी हैं, अब उसका मतलब ये नहीं कि डराते हैं तो उनका डराना गलत है, लेकिन आपको कितना डरना है ये आप पर डिपेंड करता है। आपको रिस्क कितना ले सकते हो, रिस्क एपेटाइट आपका कितना है, कैसे आपने अपने वेल्थ मैनेजमेंट को मैनेज कर रहे हो, Investment को कैसे मैनेज कर रहे हो, saving क्या है, नियर फ्यूचर के लिए आप कैसे, यदि आपको रिक्वायरमेंट पड़ी तो कहां से पैसा लोगे, हेल्थ यदि इमरजेंसी आ गई तो उसको कैसे मैनेज करोगे, उसके बाद ही अपना Investment आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूं आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। कुछ यदि पॉइंट्स मिले हैं तो बाकी लोगों के साथ भी शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए, अपने सजेशंस भी कमेंट कीजिए कि आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए। यदि कोई बोलता है, बार बार बोलता है, एक ही बंदा सब्सक्राइबर कमेंट करता है कि फलाने स्टॉक्स पर, म्यूचुअल फंड पर वीडियो बनाइए, तो उस पर वीडियो बनाना पॉसिबल तब तक नहीं है जब तक कि एटलीस्ट कुछ लोगों के ग्रुप ऑफ दस पंद्रह बीस कमेंट ना आ जाए, उसके बाद सही लगता है कि हाँ ठीक है, इस प्रकार का लोग वीडियो देखना चाह रहे हैं, तब मैं उस पर वीडियो लेकर आऊंगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं कल फिर एक वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, राम राम।